आज की यह वीडियो political science यानी rajniti shastra की महासंग्राम होने वाली है। जो भी हमारे छात्र BA 3rdsemester के छात्र यानी कि तृतीय सेमेस्टर के छात्र हैं, जिनको कल या परसों फिर आने दिन आने वाले दिनों में BA 3rdsemester यानी कि political science का पेपर देना है, उनके लिए वीडियो महासंग्राम और रामबाण होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो से ही आपकी परीक्षा में सबसे ज़्यादा प्रश्न आने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन इस वीडियो मैंने क्वेश्चन तो रखे हैं, उसके साथ उसका आंसर यानी कि क्वेश्चन आंसर दोनों मैंने रखे हैं और आपके एग्जाम के लिए 100% इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एंड तक बने रहिएगा। और मैं आपको ये बता दूं, 75 नंबर का पेपर होता है। यदि आप इनमें दिए गए जो क्वेश्चन एंड आंसर उनको तैयार करके जाते हैं तो आप कम से कम 60 नंबर तक ला सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है, ध्यान से सुनेंगे कि 44 यानी कि चौवालीसवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा राष्ट्रपति की स्थिति को स्पष्ट कीजिए। यानी कि संविधान में, संविधान आप सभी को मालूम कि भारत में संवैधानिक शासन चलता है, यानी कि संविधान के हिसाब से सारे काम होते हैं। तो संविधान जब संविधान में संशोधन हुआ था, चौवालीसवां संशोधन हुआ था, ठीक है, तो उस संशोधन में राष्ट्रपति की जो स्थिति है, कंडीशन है, वो स्पष्ट की गई थी। तो वो किस प्रकार से स्पष्ट की की गई थी उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो चलिए जानते हैं। तो जब चौवालीसवां संवैधानिक संशोधन 1978 के द्वारा राष्ट्रपति की स्थिति के बारे में निम्न प्रावधान किए गए हैं, जो कि एक एक पॉइंट द्वारा निम्नवत है। तो पहला जो प्रावधान किया गया है, ध्यान से सुनेंगे, वो है कि राष्ट्रपति आपात की घोषणा अब मंत्रिमंडल के लिखित अनुरोध पर ही कर सकता है। यानी कि मान लीजिए उसको इमरजेंसी कोई अनाउंसमेंट करनी है, तब वो तुरंत नहीं कर सकता, अब उसको मंत्रिमंडल के लिखित अनुरोध पर ही करना पड़ेगा या फिर कर सकता है। दूसरा है कि राष्ट्रपति मंत्रिमंडल के लिखित अनुरोध में एक बार पुनर्विचार के लिए वापस लौटा सकता है, परंतु दूसरी बार में उसे ऐसा परामर्श मानना ही पड़ेगा, ठीक है। यानी कि कोई चीज़ आपको निवेदन करना है या फिर कोई चीज़ आपको रिक्वेस्ट करना है, ठीक है, तो उस पर एक आपको एक बार विचार करने के लिए वो वापस कर सकता है, लेकिन दूसरी बार आप नहीं कहेंगे भैया सब ठीक है, इस पर विचार करने की कोई आवश्यकता नहीं, तो उसको वो, वो जो आप अनुरोध करेंगे, जो आप परामर्श कहेंगे, उसको मान लेगा, ठीक है। तो ये हो गया दूसरा। तीसरा है अनुच्छेद 352 में आंतरिक आपात के स्थान पर युद्ध या बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह जोड़ा गया है। और 4 नंबर है कि राष्ट्रपति द्वारा की गई आपातकाल की घोषणा संसद द्वारा एक माह के अंदर अनुमोदित होनी चाहिए, इस बात को ध्यान रखेंगे, ये एक प्रावधान है। और अगला है संसद की स्वीकृति के बाद आपातकाल 6 महीने तक लागू रहेगा, संसद उसे पुनः 6 महीने के लिए बढ़ा सकती है। तो ये हो गया। अगला जो प्रावधान रखा है वो है संसद के साधारण बहुमत से आपातकाल को समाप्त किया जा सकता है, यानी कि इमरजेंसी जो सिस्टम है उसको समाप्त किया जा सकता है। तो ये कुछ पाँच से छः समाधान, ठीक है, चौरासी संवैधानिक संशोधन के प्रावधान है जो कि याद रखना है, जो कि 1978 में हुआ था, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है, आप सभी के लिए तो ध्यान रखेंगे। ओके, अगला प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण ये भी है कि भारतीय राष्ट्रपति की वास्तविक स्थिति को स्पष्ट कीजिए, यानी कि जो भारतीय उपराष्ट्रपति है, ठीक है, उसकी वास्तविक यानी कि एक्चुअल में उसकी क्या कंडीशन, उसके बारे में बताइए। तो संविधान के अनुच्छेद तिरसठ में एक उपराष्ट्रपति पद की व्यवस्था की गई है। इस पद के लिए योग्यता राष्ट्रपति के समान होनी चाहिए। ध्यान से सुनेंगे, इस पद के लिए योग्यता राष्ट्रपति के समान होनी चाहिए, यानी कि जो राष्ट्रपति की योग्यता होती है वही उपराष्ट्रपति में पद के लिए भी आपको योग्यता उतनी होनी चाहिए, ठीक है, आपकी, तभी आप इस पद के लिए मतलब कि अपना अप्लाई कर सकते हैं, इस पद पे आ सकते हैं। तथा वह राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो। उपराष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाता है जिसमें संसद के दोनों सदनों के सदस्य शामिल होते हैं। उपराष्ट्रपति का कार्यकाल वर्ष जो होता है वो पाँच निर्धारित है, लेकिन समय से पूर्व भी वह अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को सौंप कर सौंप सकता है। यानी कि जो उपराष्ट्रपति है भारत में, उसकी जो कार्य कार्यकाल यानी कि अवधि वो पाँच साल है, लेकिन वो चाहता है कि हमें नहीं करना है, ये पद पे नहीं रहना है, तो उससे पहले भी वो त्यागपत्र दे सकता है राष्ट्रपति को। तो ये है एक्चुअल में उपराष्ट्रपति की कंडीशन यानी कि स्थिति। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि भारत में दल परिवर्तन के मूल कारण बताइए। देखिए दल यानी कि भारत में बहुत सारे दल हैं, ठीक है, राजनीतिक दल बहुत सारे हैं, आप सभी को अच्छे से मालूम है, और उन दल के, ठीक है, परिवर्तन कुछ होते हैं तो उसके किस वजह से होते हैं, उसके कारण बताइए, ठीक है। तो पहला कारण है दलों में आंतरिक गुटबंदी होती है, और दूसरा है पद का आकर्षण, यानी कि जो पद होता है जिस पद पे होते हैं, ठीक है, उसका आकर्षण होता है, आर्थिक लाभ, ठीक है, नैतिकता का अभाव, शासन दल का बह, ठीक है, कम बहुमत, मतलब लोगों के अंदर, दल के अंदर बहुमत ना हो, एकजुट ना हो, एक दूसरे से सोच मैच ना करती हो, सबके अलग अलग विचार हों, ठीक है। अगला दल का नेतृत्व दीर्घकालीन के लिए, मतलब कि जो भी है उसको लंबे समय के लिए उसका नेतृत्व किया गया हो दल का, कोई भी पार्टी है, ठीक है। तो ये कुछ प्रमुख भारत में दल परिवर्तन के मूल कारण है, यानी कि हर इंसान चाहता है कि हम जिस भी दल में हैं उसमें हम ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा यानी कि ऊंचा पद प्राप्त करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाभ लें, ठीक है। तो यही कुछ प्रमुख कारण है जिनकी वजह से दल परिवर्तन हो जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, उसके समस्त उसके डिस, मतलब डिस्क्राइब करके भी लिखा गया, आप पढ़ लेंगे, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है कि दल परिवर्तन के कारण कब कब भारत में सरकारें प्रभावित हुई, यानी कि दल परिवर्तन के कारण, जिसको दल बदलू नेता नहीं बोला जाता है कि, ठीक है, पार्टियां जब मान लीजिए कि कोई बीजेपी है, ठीक है, तो वो सपा के साथ गठबंधन कर ले, कांग्रेस के साथ गठबंधन कर ले, ठीक है, यानी कि दल परिवर्तन कर दे, ठीक है, या फिर आप लोग एक तो ये तो गठबंधन हो गया, लेकिन कभी-कभी ये होता है कि कोई एक मान लीजिए कि नेता है, वो पहले जैसे कि एग्जाम्पल के लिए स्वामी प्रसाद जी पहले किसमें थे, आपको पता है, वो पहले थे किसमें, वो बसपा में थे, यानी कि हाथी <laughs> मायावती गवर्नमेंट में थे। फिर वो आए किसमें, आप सभी को मालूम है, वो आए भाजपा में, भाजपा के बाद वो किसमें आ गए, सपा में। तो ये एक प्रकार से बदल रहे हैं, ठीक है ना। तो इस तरह के जो नेता होते हैं, ठीक है, वो एक तरीके से दल बदलू नेता कहलाते हैं, ठीक है। तो दल परिवर्तन के जो कारण हैं, इसकी वजह से बहुत बारे सरकारें प्रभावित हुई हैं, और कब कब हुई हैं उसके बारे में यहाँ पे लिखा है, ठीक है, वही आपको एग्जाम में लिखना होगा। हमेशा नहीं आता क्वेश्चन, लेकिन कभी कदार आता तो आप तैयार भी कर सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ें। ये क्वेश्चन कह रहा है कि अल्पसंख्यक होते हुए भी बहु, ठीक है, होते हुए भी बहुसंख्यक क्यों माना जाता है। ये भी आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, तो इसको भी तैयार कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ज़्यादा हमारे पास टाइम नहीं, इसलिए हम आपको ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे, लेकिन क्वेश्चन और उसका उत्तर हम आपको प्रस्तुत कर देंगे, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि भारत में भाषा की समस्या का समाधान किस प्रकार किया जा, जा सकता है, ठीक है। भारत में जो भाषा है, इसकी जो बहुत सारी समस्याएं हैं, इसका समाधान किस प्रकार किया जा सकता है, इसके बारे में बहुत सारे यहाँ पर एक एक करके ऑप्शन दिए गए हैं, उनके माध्यम से किया जा सकता है। जैसा कि ऑप्शन है भैया कि ऐतिहासिक तथ्यों एवं आंकड़ों से यह स्पष्ट हो चुका है कि इस देश यानी कि भारत देश की राजभाषा हिंदी ही हो सकती है। अहिंदी भाषी प्रदेशों को इन तथ्यों को स्वीकार कर लेना चाहिए। और अगला, हिंदी और अहिंदी भाषी लोगों के मध्य उग्रता पे बचना चाहिए। जो लोग हिंदी बोलना नहीं जानते उनकी समस्याओं पर ध्यान देना चाहिए या फिर ध्यान दिया जाना चाहिए, ठीक है। तो इसी तरह बहुत सारे यहाँ पर अलग-अलग यहाँ पर आपको दिखेंगे ऑप्शन, और इनके द्वारा ही जो हिंदी भाषा है या फिर भाषा की जो समस्या है उनका समाधान किया जा सकता है। और बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में आने की उम्मीद है, तो तैयार कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि वर्तमान समय में धर्मनिरपेक्षता पर विचार विमर्श क्यों आवश्यक है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, धर्मनिरपेक्षता से जुड़ा एक क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आएगा जरूर, ये हंड्रेड परसेंट श्योर है, ठीक है। तो इस प्रश्न को जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है, चाहे अति में आए, चाहे लघु में आए, चाहे दीर्घ में आए, आएगा जरूर ये प्रश्न, ओके। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि स्त्री पुरुष में अधिकारों को लेकर क्या अंतर है, यानी कि जो स्त्री है और पुरुष है उसमें क्या-क्या ऐसे अधिकार है जो पुरुष को नहीं है, क्या-क्या ऐसे अधिकार है जो स्त्री को नहीं है। तो वो अधिकार आपको बताना बहुत ही महत्वपूर्ण हाई लेवल का क्वेश्चन है, तो इस पर जरूर हम डिस्कशन करेंगे। तो चलिए आते हैं उत्तर पे। लिखना है कि सामान्य रूप में यह कहा जाता है कि स्त्री पुरुष में कोई भेदभाव नहीं है, दोनों को समान अधिकार दिया गया है, लेकिन दोनों के अधिकारों में अंतर दिखाई देता है। यानी कि गवर्नमेंट तो यही कहती है स्त्री और पुरुष को हम एक नज़रिए से देखते हैं, एक ही भेदभाव होना चाहिए, ठीक है, और समान अधिकार होने चाहिए, लेकिन फिर भी समाज में कुछ ना कुछ इसमें अधिकार में अंतर देखे गए हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में कुछ प्रस्तुत है। नंबर एक पे, बचपन में लड़कियों की अपेक्षा लड़कों से अधिक कार्य लिया जाता है, ठीक है।
बचपन में लड़कियों की अपेक्षा लड़कों से अधिक कार्य किया, कार्य लिया जाता है, फिर कार्य कराया जाता है। लड़कियाँ बहुत कम काम करती हैं बचपन में, ठीक है, लेकिन लड़के उनकी अपेक्षा ज़्यादा काम करते हैं, ठीक है। दूसरा है बालकों को अपनी इच्छा से वर चुनने का अधिकार है, यानी कि अगर शादी का समय हो चुका है लड़की लड़का का, तो लड़का क्या होता है ना, वो अपने इच्छा के अनुसार ये लड़की नहीं पसंद है मेरे को। आप भी बहुत सारे छात्र जो वीडियो देख रहे हैं, ऐसा बहुत सारे छात्रों ने किया होगा जिनकी शादी हो गई, जिनकी नहीं हुई है वो वो करेंगे, पक्का करेंगे, हंड्रेड परसेंट श्योर है। वो कहेंगे हमें नहीं, ये नहीं चाहिए, हमको दूसरी ये नहीं पसंद, ये तो काली है, ये तो सांवली है, ये तो पढ़ी नहीं है। <laughs> तो ये सारे बहुत सारे आपको जो अलग-अलग रीजन है वो देखने को मिलेंगे। तो वही बताया जा रहा, बालकों को अपनी इच्छा के अनुसार वर है जो अपना जीवन साथी वो चुनने का अधिकार है, जबकि लड़कियों को सीमित मात्रा में ही यह अधिकार प्राप्त है। हालाँकि लड़कियों को भी है, लेकिन ये लड़कों की अपेक्षा बहुत कम है, सीमित ही है, ठीक है, ओके। हालाँकि ग्रामीण एरिया में तो है ही नहीं, एक तरीके से बोल सकते हैं। अगला प्रश्न है कि उच्च शिक्षा ग्रहण करने में लड़कियों को लड़कों की अपेक्षा कम सुविधा मिलती है। उच्च शिक्षा यानी कि जैसे कि वो ट्वेल्थ के बाद बीए करना चाह रहे हैं, एमए करना चाह रहे हैं, फिर अन्य कोई डिप्लोमा करना चाह रहे हैं, कुछ भी करना चाह रहे हैं एजुकेशन के क्षेत्र में, ठीक है, तो उच्च शिक्षा ग्रहण करने में लड़कियों को लड़कों की अपेक्षा कम सुविधा मिलती है। लड़कों को कहा जाता है हाँ आप जाइए उस शहर में पढ़ाइए, कानपुर चले जाइए, लखनऊ चले जाइए, आप दिल्ली मुंबई चले जाइए, बॉम्बे से पढ़ाइए, लेकिन लड़कियों को बोला जाता बस आपने बारहवीं कर ली गाँव में रहकर, बस उतना आगे नहीं जाना कहीं। तो ये सारी कमियाँ हैं, ठीक है, और ये अंतर है, ठीक है। अगला है पिता की अचल संपत्ति पर पुत्री की अपेक्षा पुत्र को अधिक अधिकार प्राप्त है, यानी कि जो संपत्ति होती है, प्रॉपर्टी होती है, तो भाई लड़की जो होती है शादी हो जाती तो वो चली जाती है अपने घर, लेकिन जो संपत्ति का अधिकार वो पुत्र पे हो जाता है पूरा, ठीक है, ओके। अगला है रोजगार में महिलाओं के साथ भेदभाव किया जाता है, ठीक है, बहुत सारे रोजगार में, ठीक है, नौकरी में कि भाई ये वैकेंसी सिर्फ ज-, मतलब कि जेंट्स के लिए यानी कि पुरुषों के लिए ही, महिलाओं के लिए नहीं है। अगला है कि राजनीति और प्रशासन में महिलाओं की अपेक्षा पुरुषों को अधिक वरीयता दी जाती है, ठीक है, तो ये भी बहुत ही प्रमुख और बहुत ही इम्पॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है, इसको भी आप तैयार कर लेंगे। तो ये पाँच से छः अधिकार जो हैं और अंतर, इनको आपको तैयार कर लेना बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला भी क्वेश्चन है कि महिलाओं के योगदान पर प्रकाश डालिए, ये भी कभी कदार आ जाता है, तो इसका उत्तर आप गूगल पे या फिर क्वेश्चन बैंक में सर्च कर लेंगे, ठीक है। महिलाओं से संबंधित क्वेश्चन आपकी परीक्षा में एक दो जरूर देखने को मिलेंगे, ओके। अगला क्वेश्चन है कि क्षेत्रीयतावाद को किस प्रकार रोका जा सकता है, ठीक है, तो यहाँ पर बहुत सारे अलग-अलग ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है, सुझाव दिए गए हैं जिनके माध्यम से रोका जा सकता है, जो कि आप पढ़ लेंगे। पहला कि केंद्रीय सरकार की नीति इस प्रकार हो जिससे सभी क्षेत्रों का संतुलित विकास हो, ठीक है, देश के सभी क्षेत्रों को आर्थिक सुविधाएँ समान रूप से मिलनी चाहिए, ये होना चाहिए। अगला, भाषा संबंधी विवाद का हल शीघ्र किया जाना चाहिए, इस संबंध में सभी क्षेत्रीय भाषाओं को समान मान्यता दी जाइए, दी जानी चाहिए, फिर दी जाए। अगला कि देश में, देश के किसी भी क्षेत्र में किसी भी भाषा को ज़बरदस्ती ना लादा जाए, ओके।
तो कुछ इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे और भी बहुत सारे यहाँ पर सुझाव देंगे जो कि आप पढ़ लेंगे, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया वर्तमान समय में मतदान व्यवहार को कौन-कौन से तत्व निर्धारित कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए जानते हैं वर्तमान समय में जो मतदान व्यवहार है कौन-कौन से एलिमेंट्स हैं जिनको निर्धारित कर रहे हैं, ठीक है। तो पहला राष्ट्रीय भावना, दूसरा है धार्मिक मुद्दे, तीसरा है जाति भावना, जातिगत भावना, और चौथा क्षेत्रीयता की भावना, और पाँच नंबर है कुशल नेतृत्व एवं व्यक्तित्व, भाई भतीजावाद और क्षेत्र का विकास, जनहित में कार्य करने की भावना। ये कुछ वर्तमान समय में मतदान व्यवहार के तत्व निर्धारित कर रहे हैं, ठीक है। ये हैं कुछ तत्व, ठीक है। इतना आप लिख देंगे, कोई इतना महत्वपूर्ण नहीं, कभी कभार आता, हमेशा नहीं आता। अगला महत्वपूर्ण क्वेश्चन है लेकिन कि पंचायती राज व्यवस्था पर गठित समितियां, ठीक है। तो पंचायती राज व्यवस्था पर गठित समितियों के नाम बताना है। तो नंबर एक पे है बलवंत राय मेहता समिति, जो कि उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ सत्तावन तक, अशोक मेहता की समिति उन्नीस सौ सतहत्तर, ठीक है, और राव समिति, राव समिति जो उन्नीस सौ पचासी और सिंघवी समिति उन्नीस सौ सतासी की, और थुंगन समिति उन्नीस सौ अठासी की। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये परीक्षा में आने की उम्मीद है, ठीक है। अगला भी महत्वपूर्ण प्रश्न साबित हो सकता है आप परीक्षा के लिए, तो इसको भी तैयार कर सकते हैं। भारतीय संविधान में बारहवीं अनुसूची के बारे में आप पढ़ लेंगे, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न एग्जाम के लिए, कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, तो इस बार भी आने की उम्मीद है, ओके। अगला है कि शहरी निकायों में महिलाओं को आरक्षण कितने दिए गए हैं। शहरी निकाय में महिलाओं को आरक्षण और ग्रामीण निकाय में महिलाओं को आरक्षण, दोनों महत्वपूर्ण प्रश्न, इसको तैयार कर लेंगे आप सभी, ठीक है। ज़्यादा समय न होने के कारण ज़्यादा मतलब कि आंसर को आपको एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे, बाकी उत्तर आपके समस्त है, कोई इतना हार्ड नहीं, बिल्कुल सरल भाषा में उत्तर है, आप आसानी से पढ़ सकते हैं, ठीक है। प्रादेशिक निर्वाचन आयोग पर प्रकाश डालिए, इतना महत्वपूर्ण नहीं, लेकिन निर्वाचन से जुड़ा एक क्वेश्चन जरूर फंसेगा, ठीक है। अगला है जो कि कई बार परीक्षा में आया वाला प्रश्न है, मतलब कि कई बार परीक्षा में आया मैंने देखा है। भारतीय संविधान में तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन, ये प्रश्न कई बार परीक्षा में आया, तो इस बात को ध्यान रखेंगे। तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन द्वारा उन्नीस सौ चौरानवे को भारत में पंचायती राज व्यवस्था लागू किया गया। इसके द्वारा ग्राम पंचायतों को संवैधानिक दर्जा दिया गया। जिस राजस्व गाँव की जनसंख्या एक हज़ार से अधिक है उसे ग्राम पंचायत का दर्जा दिया गया और एक प्रधान तथा जनसंख्या के अनुसार सात से पंद्रह सदस्य चुनने की व्यवस्था की गई, जिसको आप लोग आज की भाषा में बोलते हैं, क्या बोलते हैं, ठीक है, बी वो बोलते हैं, क्या बोलते हैं, एक मिनट, कि ये मेंबरशिप जो मतलब इलेक्शन चुनाव लड़े, ठीक है, मेंबर का, ठीक है, वही सात से पंद्रह सदस्य चुनने की व्यवस्था की गई है। और एक हज़ार से कम गांव की जनसंख्या होने पर उसे समीप के ग्राम पंचायत में जोड़ दिया जाता है। ग्राम पंचायत में अनुसूचित जातियाँ, जनजातियाँ, पिछड़ी जातियाँ एवं महिलाओं के लिए आरक्षण की भी व्यवस्था की गई है, ठीक है। ग्राम पंचायतों पंचायतों के मुख्य कार्य हैं पेयजल की व्यवस्था करना, मार्ग यानी कि रास्तों का मरम्मत कराना, अच्छी कराना, ग्रामीण आवास जो गरीब है उनको आवास दिलाना, गरीबी उन्मूलन, विद्युतीकरण यानी कि लाइट की सुविधा, पुलिया का निर्माण, जल प्रबंधन, लघु सिंचाई, पशुपालन, मत्स्य उद्योग, इन सभी ठीक है, ये सभी कार्य होते हैं एक ग्राम पंचायत का जो भी एक प्रधान रहता है उसके, ठीक है। ग्राम पंचायत के मुख्य कार्य ये करना चाहिए, ठीक है। और ग्राम पंचायत के जो मुख्य कार्य इनको कौन करेगा, प्रधान करेंगे, ठीक है। तो ये होता है भारतीय, ठीक है, जो संविधान तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन उसमें ये किया गया है, ठीक है। याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। बलवंत राय मेहता है, कभी कदार आने वाला क्वेश्चन हमेशा नहीं आता, तो नोट कर सकते हैं। और सेम देख लीजिए, ऊपर देखिए शहरी पंचायतों में महिला महिलाओं के आरक्षण पे क्वेश्चन था, यहाँ पर ग्रामीण पंचायतों में महिलाओं के आरक्षण पे जुड़ा क्वेश्चन। एक प्रश्न फंसेगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है, तो दोनों तैयार कर लेंगे। ग्रामीण पंचायतों में महिलाओं के लिए आरक्षण और शहरी पंचायतों में महिलाओं के लिए आरक्षण, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ओके। अगला है कि क्षेत्रीय एवं राष्ट्रीय राजनीतिक दलों में अंतर, ये भी काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए, इसको भी तैयार कर लीजिएगा। कई सारे इसमें अंतर हैं, एक एक पॉइंट करके एकदम सिंपल भाषा में आप सभी के समस्त मैंने प्रस्तुत करने का प्रयास किया ताकि आप लोग ज़्यादा कंफ्यूज ना हो, ठीक है। ये रहा उत्तर, ओके। अगला है क्वेश्चन कि क्षेत्रीय या राज्य स्तरीय दलों को मान्यता किस आधार पर दी जाती है, इतना महत्वपूर्ण नहीं है, बाकी आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला 1917, ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है, कि सन 1917 में, ठीक है, मांटेग्यू द्वारा सुधारों के लिए की गई घोषणा का उल्लेख कीजिए। अभी देखना 1917 से जुड़ा एक और क्वेश्चन आएगा तो मैं आपको बता दूंगा कि कौन सा ज़्यादा आने की उम्मीद है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान लागू होने के पूर्व भारत का शासन किस अधिनियम के द्वारा चलाया जा रहा था, या फिर क्वेश्चन हो सकता है कि 1935 के भारतीय शासन अधिनियम को हमारे संविधान का स्रोत क्यों कहा जाता है, ठीक है। तो उसका उत्तर यहाँ पर प्रस्तुत है कि भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में 1935 के अधिनियम का विशेष महत्व है। इस अधिनियम में अधिकांश जो व्यवस्थाएं हैं भारतीयों के अनुरूप की गई थी। इसी अधिनियम के द्वारा भारतीयों को अनेक अधिकार सुरक्षित रखने की बात कही गई। सन 1935 के भारतीय शासन अधिनियम के लागू होने के साथ ही भारत के शासन व्यवस्था को एक नया दिशा मिली, ठीक है, ओके। भारतीय संविधान लागू होने यानी कि अर्थात 26 जनवरी 1950 ईस्वी तक भारत का शासन 1935 के अधिनियम द्वारा चलाया जा रहा था, बाद में इसको दूसरे नियम पे चलाया जाने लगा, ठीक है। 1950 तक ये 1935 का अधिनियम ही चलाया जा रहा था, इस बात को ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। और अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि 1935 के भारतीय शासन अधिनियम को एक बहुत लंबा, ठीक है, अधिनियम है क्यों कहा जाता है, ये पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, इतना महत्वपूर्ण नहीं है। और अगला प्रश्न महत्वपूर्ण है कि 1919 के भारतीय शासन अधिनियम की महत्ता पर प्रकाश डालिए, ये इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है, ठीक है। 1919 का जो ये भारतीय शासन अधिनियम है, इससे जुड़ा क्वेश्चन आएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है, अभी से बोल रहा हूँ, बाद में मत बोलना कि बताया नहीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है 1919 का भारतीय शासन अधिनियम मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड क्यों पारित किया गया है, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको बता दिया। चाहे ये प्रश्न आए 1919 का भारतीय शासन अधिनियम मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड जो कि प्रमुख राजनीतिज्ञ हैं, ठीक है, ये क्यों पारित किया गया, और ये है 1919 के भारतीय शासन अधिनियम की महत्व, ठीक है। इनमें से क्वेश्चन फंसेगा पक्का, ओके। अगला क्वेश्चन है कि उन अट्ठारह सौ बानवे ईस्वी के भारतीय परिषद अधिनियम की मुख्य विशेषताएं, कुछ विशेषताएं हैं अट्ठारह सौ बानवे के भारतीय परिषद अधिनियम की, ये पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, इतना महत्वपूर्ण नहीं, कभी आता कभी नहीं आता, ठीक है। ये भी क्वेश्चन इतना महत्वपूर्ण है, इसे भी इग्नोर कर सकते हैं आप सभी।
हम चाह रहे हैं कि वही क्वेश्चन आप तैयार करके जाएँ जो आपके एग्जाम में आने के ज़्यादा उम्मीद हो। ये भी क्वेश्चन इग्नोर कर सकते हैं। बाकी उत्तर है, क्वेश्चन है, दोनों में आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। ये महत्वपूर्ण, इसको तैयार कर लेंगे कि अट्ठारह सौ अट्ठावन की तुलना में अठारह सौ इकसठ के भारतीय परिषद अधिनियम को क्यों श्रेष्ठ यानी कि सबसे अच्छा माना जाता है, उसके कुछ रीजन है, पॉइंट वाइज है, एकदम आसान भाषा में मैंने उत्तर प्रस्तुत किया है ताकि आप समझ सके, तो इसको तैयार कर लेंगे, ठीक है, ओके। अगला क्वेश्चन प्रस्तुत है कि अट्ठारह सौ इकसठ के भारतीय परिषद अधिनियम की संक्षिप्त व्याख्या कीजिए। इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अट्ठारह सौ बानवे के भारतीय परिषद अधिनियम की संक्षिप्त व्याख्या कीजिए, ये भी इतना महत्वपूर्ण नहीं है, बाकी आप उत्तर है, क्वेश्चन है, पढ़ सकते हैं, ठीक है। सांप्रदायिकता का अर्थ बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन है, कई बार आया कि वर्ग, इसका उत्तर लिखेंगे कि वर्गीय भावना जो अपने समूह या वर्ग के लिए विशेष अधिकारों और हितों की रक्षा पर आधारित होती है। पंडित नेहरू यानी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है, एक बार लिखा था कि सांप्रदायिकता धार्मिक एकता पर आधारित वह वर्गीय भावना है जिसका वास्तविक उद्देश्य उस वर्ग विशेष के लिए राजनीतिक शक्ति और अधिकारों को प्राप्त करना है, ठीक है। वह वस्तुतः घुट मानसिकता है जो स्वयं को किसी धार्मिक संप्रदाय के ऊपर आधारित करती है, लेकिन उसका उद्देश्य राजनीतिक शक्ति एवं संरक्षण प्राप्त करना होता है। तो ये सांप्रदायिकता का मेन अर्थ है, ठीक है। हालांकि पॉइंट इतना भी लिख सकते हैं कि धार सांप्रदायिकता धार्मिक एकता पर आधारित वह वर्गीय भावना है जिसका वास्तविक जो एम है, उद्देश्य है, ठीक है, उस वर्ग विशेष के लिए राजनीतिक शक्ति और अधिकारों को प्राप्त करना है। इतना लिख देंगे, पूरे नंबर मिल जाएंगे। अगला भी महत्वपूर्ण प्रश्न शामिल है आप सभी के समस्त कि राजनीतिक दल की परिभाषा बताइए। अलग-अलग जो हमारे राजनीतिक विद्वान हैं उनके अनुसार राजनीतिक दल की परिभाषा अलग-अलग है, जो कि आपके समस्त प्रस्तुत है। पहला है कि एडमंड बर्क के अनुसार है, फिर गिलक्राइस्ट के अनुसार है, ठीक है। ये अलग-अलग परिभाषा है जो कि आपको तैयार करना है। अगला हाई लेवल का क्वेश्चन कि ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन की समाप्त कैसे हुई, महारानी या वायसराय द्वारा भारतीयों के लिए कौन-कौन सी घोषणाएं की गई। तो ईस्ट इंडिया कंपनी से जुड़ा एक क्वेश्चन फंसेगा जरूर, इस बात को ध्यान रखेंगे, तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। यही क्वेश्चन आप का उत्तर तैयार कर सकते हैं, ओके। अगला है लोकतंत्र प्रजातंत्र, ये हंड्रेड परसेंट श्योर है, आएगा आएगा ही आएगा गारंटी के साथ। ये लोकतंत्र या फिर प्रजातंत्र एक ही होता है, तो ध्यान रखेंगे, आएगा आएगा। प्रत्यक्ष प्रजातंत्र ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन आएगा ही आएगा। और प्रजातंत्र की कुछ विशेषताएं ये भी उम्मीद है पूरी आने की, ठीक है। और अप्रत्यक्ष प्रजातंत्र के बारे में ये भी आएगा, यानी कि प्रजा अप्रत्यक्ष प्रजातंत्र, प्रजातंत्र की विशेषताएं, प्रत्यक्ष प्रजातंत्र, ठीक है, लोकतंत्र, प्रजातंत्र, ये क्वेश्चन कॉमन है, इनको तो जरूर तैयार करके जाना आप सभी को, ये क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, ठीक है। बाकी हमारे पास ज़्यादा समय नहीं था, लेकिन फिर भी आप लोगों को हमने क्वेश्चन और उसका उत्तर प्रोवाइड किया। जो जो ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न थे उसको भी मैंने आपको सिलेक्ट करा दिया। बाकी अब आपके एग्जाम हैं, आप इन सभी प्रश्नों का उत्तर तैयार करके जाएं। ये पूरी की पूरी पीडीएफ हम आपको व्हाट्सएप पे, Telegram पे प्रोवाइड करा देंगे, जो छात्र में मैसेज करेंगे। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।